क्रिस्ट में प्रियभायों एवं बहनों संपोर्न केली सिया संद मरिया फॉस्टिना कोवाल्सका का पर्व मनाती है उनका चैनम 25 ओगस्ट सं 1905 में पॉलन्ट में हुआ था वे एक सरल एवं प्रातना में जीवन बिताती थी इश्वर की सबी इच्छावंगों पूरा करती थी उनका जीवन प्रभू में था इश्वर की सेवा में और उनसकी कृपा में वे आगे बढ़ रही थी 20 साल की आयू में उन्होंने करुणा की मामरियम की धर्म बहनों के धरम संग में प्रवेश किया उन्होंने 5 अक्टोबर सन 1928 की अपने मृत्यों तक अपने 13 साल का धरम संगिय जीवन बिताया प्रभ्येशुने कही बार संदफावस्टेना को दिव्य दर्शन दिया और उन्होंने इश्वरिय करुणा की शिक्षा प्रदान की इश्वरिय करुणा पर भरोसा रिकर पाप स्विकार कर परंप्रसाद ग्रहन करने वालों को पापों की श्यमा तता सभी पाब दंड से मुक्ती प्राप्त होती है संदफावस्टेना का कहना है कि एसुने ही उन्हे करुणा की मालाबिंती की प्रार्तनाय सिखाई संदफावस्टेना को एसु का दिवेदर्शन हुआ एसु सफेद कपडे पहने हुए थे उनका एक हाथ आशिश देने के लिए उठा हुआ था और दूसरा हाथ चाती पर रखा हुआ था जहांसे दो प्रकार की किरने निकल रही थी लाग और सफेद रंग की किरने कि लाल और सफेदी किरने रक्त और जलक के प्रतीक है जो भाले से उनके हरदी को चेदिद किये जाने पर बहाये थे दर्शन में प्रभी एसु ने यह आदेश भी दिया कि जिस रूब को उनोंने दर्शन में देखा था उसी का तस्वीर बनाए और उसके नीचे एसु में तुझ पर बरोसा रखता हूं अंगित करे और ये भी एसु ने कहा कि इस तस्वीर की उपासना को विश्वासियों के बीच फाहिला दे संदफाउस्टिना की अनुसार प्रभी एस चाहते हैं कि हम ना केवल करुणा के लिए प्रार्तना करे बलकि करुणा के काईर्य भी करते रहे प्रभू ने संद फौस्टिना से कहा कि मैं तुम्हें अपने पडोसियों के प्रदी करुणा दिकाने के तीन तरीके देता हूं पहला अपने कर्मों से, दूसरा अपने वचनों से और तीसरा अपनी प्रार्थना से संद फौस्टिना की अनुसा दोपहर के तीन बजे की प्रार्थनाएं बहुत प्रभावशाली होती है क्योंगी वो एसु की अनुसा करुणा का सर्वोत्तम समय है संद उन्निस सव तिरानवे में संद पापा जौन पॉल द्युदिये ने फौस्टिना को धन्य और संद दोपह सार्व वर्ष में संद कोशित किया आये हम भी संद फौस्टिना के मद्धिस्ता लेकर प्रार्थना करें आमेन